Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. So friends, आज के वीडियो में हम वीकली स्विंग सेटअप के ऊपर कुछ बेस्ट Stocks देखने वाले हैं एंड उसके साथ साथ हम dollar index, crude oil and yield का भी चार्ट देखेंगे because इसका अपोजिट डायरेक्शन हमारी इंडियन मार्केट चलता है। Nifty50, Banknifty को भी एनालिसिस कर लेंगे और पिछले जो जो Stocks दिए थे उन सारे Stocks का एक झलक देख लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल में नए हो तो please subscribe my channel and hit the bell icon.
तो ये क्रूड ऑयल के चार्ट से और ये आपको वीकली टाइम फ्रेम पे दिखने के लिए मिल रहा है। क्रूड ऑयल जो फिलहाल ट्रेड करे 78.75 यूएसडी में। तो इसी ट्रेंड लाइन में रेजिस्टेंस फेस करके क्रूड ऑयल नीचे की तरफ फॉल कर रहा है, राइट। तो ये हमारे इंडियन मार्केट के लिए अच्छा है क्योंकि ये अगर और भी नेगेटिव होता है तो हमारी इंडियन मार्केट में पॉजिटिव असर हम लोगों को देखने के लिए मिलेगा। लेकिन अगर हम डॉलर इंडेक्स को चार्ट्स को देखेंगे, ओवरऑल डॉलर इंडेक्स जो है नेगेटिव है, बट इस वीक आपको पॉजिटिव कैंडल दिखने के लिए मिला है। वैसे वीकली कैंडल का अभी तक क्लोजिंग नहीं हुआ है और भी फाइव आवर्स बाकी है। तो आप देख सकते हो इधर आपको इसी सपोर्ट लेवल पे एक छोटा सा सपोर्ट लेवल है, इसी सपोर्ट लेवल पे आपको पॉजिटिव कैंडल देखने के लिए मिला है। क्योंकि ये अगर पॉजिटिव होता है तो हमारी इंडियन मार्केट में हम लोगों को नेगेटिव असर देखने के लिए मिलेगा। एंड आप देख सकते हो Banknifty निफ्टी जो क्लोजिंग दिया है नेगेटिवली क्लोजिंग दिया है, बट ओवरऑल जो है अभी तक फुल्ली नेगेटिव नहीं हुआ है। एंड अगर हम देखेंगे इल के चार्ज तो इल भी आप देख सकते हो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, इसी सपोर्ट लेवल पे ये सपोर्ट ले रहा है। तो ये अगर सपोर्ट लेके अपसाइड की तरफ जाते हैं तो हमारे इंडियन मार्केट में थोड़े बहुत नेगेटिव असर हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता है। इसलिए आपको crude oil, dollar index and yield के चार्ट्स को भी ध्यान देना है। नेक्स्ट हम देखेंगे MSCI Emerging market जो हमारी इंडियन मार्केट को सपोर्ट करता है एंड इसी में भी हम लोगों को इस वीक नेगेटिव कैंडल देखने के लिए मिला। आप देख सकते हो इसी जगह जो है ये रेजिस्टेंस था, अभी ये सपोर्ट लेवल की तरह काम कर रहा है। इसी लेवल को ब्रेकआउट करके ये अपसाइड तो गया, लेकिन इस वीक हम लोगों को एक बड़ा सा नेगेटिव कैंडल देखने के लिए मिला, राइट। सो ओवरऑल जो है जब तक इस लेवल्स के ऊपर है तो सही है, लेकिन इस लेवल को अगर ब्रेकडाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो इसका असर हमारी इंडियन मार्केट में दिखने के लिए मिलेगा। तो चलिए अभी हम Nifty50 इंडेक्स के चार्ट्स को देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये Nifty50 इंडेक्स का चार्ट है और ये आपको वीकली चार्ट्स में दिखने के लिए मिल रहा है। तो निफ्टी जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 24,530 पे। तो इस वीक आप निफ्टी का वीकली कैंडल देख सकते हो जो शूटिंग स्टार कैंडल बना के क्लोजिंग दिया है। और टॉप पे अगर शूटिंग स्टार कैंडल बनता है तो ये क्या होता है, ये एक बियरिश रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न्स होता है। उसके बाद शूटिंग स्टार फॉर्म होने के बाद मार्केट में हम लोगों को डाउनफॉल देखने के लिए मिलता है, राइट। तो ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है ये 24,000 से लेके 24,200 लेवल्स है, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है।
तो जैसे कि हम लोगों को इधर शूटिंग स्टार कैंडल देखने के लिए मिला है, तो निफ्टी अगर नेगेटिव होता है तो ये सपोर्ट लेवल पे आपको ध्यान देना है। तो हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता है कि इस जगह पे सपोर्ट लेने के बाद ये अपसाइड की तरफ जाता है, लेकिन अगर ये सपोर्ट इसी सपोर्ट लेवल को ब्रेक डाउन करके नीचे की तरफ आएगा सो दोस्तों फिर से हम लोगों को नेगेटिव असर हम लोगों को इंडियन मार्केट में दिखने के लिए मिल सकता है। मैं इधर आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। पहले भी आप देख सकते हो ये निफ्टी का टॉप था एंड इसी टॉप में आपको शूटिंग स्टार कैंडल देखने के लिए मिला। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद निफ्टी में आपको फॉल देखने के लिए मिला, लेकिन ये क्या था, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था, राइट। तो इसी जगह सपोर्ट लेने के बाद निफ्टी फिर से अपसाइड की तरफ मूवमेंट किया, राइट। तो जो सपोर्ट लेवल होता है ये सपोर्ट लेवल पे आपको ध्यान देना चाहिए। जैसे कि इधर आपको शूटिंग स्टार कैंडल देखने के लिए मिला है, तो निफ्टी में अगर नेगेटिव होता है तो ये आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल को भी ध्यान देना है। अगर हम इसका मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो मंथली में तो आपको कंटिन्यू पॉजिटिव कैंडल देखने के लिए मिल रहा है, बिकॉज ओवरऑल जो है निफ्टी पॉजिटिव ही है एंड ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है इस लेवल्स को आपको ध्यान देना है, ओके। तो चलिए अभी हम Banknifty इंडेक्स को चार्ट्स को देख लेते हैं। तो ये Banknifty इंडेक्स का चार्ट है एंड Banknifty जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 52,265 पे। तो ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है 52,000 का लेवल, इसी लेवल पे Banknifty कंटिन्यू सपोर्ट ले रहा है। आप देख सकते हो 1 कैंडल, 2 कैंडल, 3 कैंडल, मतलब 3 वीक से Banknifty इसी जगह सपोर्ट लेके अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो Banknifty अगर इसी लेवल पे कुछ टाइम तक अपने आप को होल्ड करने के बाद अपसाइड जाता है सो सही होगा, लेकिन Banknifty अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन करके नीचे की तरफ आता है सो दोस्तों Banknifty में हम लोगों को नेगेटिव असर देखने के लिए मिल सकता है। तो इस लेवल को आपको ध्यान में रखना है, ओके। तो मंथली चार्ट्स अगर हम देखेंगे तो मंथली कैंडल्स आप देख सकते हो, इसी जगह लास्ट मंथ जो क्लोजिंग दिया है इसी लेवल्स पे Banknifty जो है फिलहाल ट्रेड कर रहा है। तो Banknifty index as per Nifty 50 index अपने आप को काफ़ी अच्छा सपोर्ट पे होल्ड कर रहा है, क्योंकि इंडेक्स में जब हम लोगों को काफ़ी अच्छा मूव्स देखने के लिए मिलता है तो उस वक्त करेक्शन होता है एंड करेक्शन के टाइम हम लोगों को थोड़े बहुत डाउनफॉल देखने के लिए मिलता है, राइट। तो ये जो करेक्शन हो रहा है तो इसको हम फुल्ली नेगेटिव नहीं बोलेंगे। तो चलिए कुछ डेटा को देख लेते हैं एंड उसके साथ अभी जो करेक्शन हो रहा है इस करेक्शन के टाइम भी कौन-कौन सा सेक्टर स्ट्रांगली अपने आप को होल्ड कर रहा है ये भी हम देख लेते हैं, ओके। तो इसलिए हम स्टॉक एज एक ऐप है, इसको हम यूज़ करेंगे। तो ये काफ़ी हेल्पफुल ऐप है, मैंने पहले भी अब लोगों के साथ शेयर किया था, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। मैं इधर कोई ऐप आपको रिकमेंडेड नहीं कर रही, ओके। तो इधर आप देख सकते हो एक्सप्लोर में आपको F I I and D I I activity देखने के लिए मिल रहा है, राइट।
तो इधर आप देख सकते हो एफआईआई मतलब फॉरेन इंस्टीट्यूट इन्वेस्टर जो है कंटिन्यू बाइंग कर रहा है। ये जो आपको ग्रीन कलर का देखने के लिए मिल रहा है, आप देख सकते हो 18 जुलाई, उसके बाद 19 जुलाई एफआईआई ने काफ़ी ज़्यादा बाइंग किया है। तो दोस्तों एफआईआई अगर काफ़ी ज़्यादा बाइंग कर रहा है तो आप नहीं बोल सकते हो कि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा मतलब डाउनफॉल हम लोगों को देखने के लिए मिला, क्योंकि एफआईआई अगर सेल करना स्टार्ट कर देगा तो दोस्तों हमारी इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। बट आप इधर क्या देख रहे हो कि एफआईआई जो है कंटिन्यू, ठीक है, काफ़ी अच्छा ह्यूज अमाउंट में बाय कर रहा है। तो ये जो हम लोगों को थोड़े नेगेटिव देखने के लिए मिल रहा है, ये क्या हो रहा है, ये करेक्शन हो रहा है, राइट। तो चलिए थोड़े सेक्टर का भी देख लेते हैं, तो इसलिए हम इंडाइसिस पे चले जाएंगे। तो इंडाइसिस पे आप देख सकते हो जो Nifty50 है, Nifty50 269 पॉइंट्स का मतलब कि डाउनफॉल हुआ। उस हिसाब से अगर हम Banknifty इंडेक्स को देखेंगे जो है 355 पॉइंट्स, राइट। तो निफ्टी में 300 पॉइंट्स मतलब काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन Banknifty में 300 पॉइंट्स ये नॉर्मल है। 300 200 पॉइंट्स का मतलब अप एंड डाउन ये नॉर्मल होता है Banknifty में। तो उस हिसाब से अगर हम इधर चेंजिंग को देखेंगे तो ये 1% एंड Banknifty जो है 0.7%। उसके बाद अगर हम थोड़े नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इधर आप देख सकते हो जो निफ्टी आईटी है, मार्केट में जो थोड़े बहुत आपको करेक्शन देखने के लिए मिला है, उस करेक्शन में भी Nifty50 0.2% मतलब कि ज़्यादा निफ्टी में आपको गिरावट, निफ्टी आईटी काफ़ी अच्छा लेवल पे अपने आप को होल्ड करा है। और पिछले वीक मैंने निफ्टी आईटी के Stocks आप लोगों के साथ एनालिसिस किए थे, ये था टीसीएस एंड इन्फोसिस। अगर आप वो दो Stocks को देखेंगे तो दो Stocks काफ़ी, कुछ Stocks जो रिटेस्ट कर रहा है थोड़े बहुत डाउनफॉल हुआ है, बट निफ्टी आईटी के ये दो स्टॉक जो है पॉजिटिवली मूवमेंट किया है इसी डाउनफॉल में भी, ओके। एंड अगर हम दूसरा सेक्टर को देखेंगे उस हिसाब से आप देख सकते हो निफ्टी प्राइवेट बैंक, इसमें भी आपको ज़्यादा गिरावट देखने के लिए नहीं मिला जो कि है 0.9%। उसके बाद हम अगर एफएमसीजी सेक्टर को देखेंगे तो एफएमसीजी सेक्टर में भी आपको ज़्यादा कुछ गिरावट नहीं देखने के लिए मिला, आप देख सकते हो 0.2%। तो मार्केट करेक्शन में जो नेगेटिव हो रहा है उस वक्त भी कौन से सेक्टर अपने आप को मतलब सही जगह पे होल्ड कर रहा है, उतना ज़्यादा डाउनफॉल नहीं हो रहा है, स्ट्रांगली अपने आप को होल्ड कर रहा है, तो आप इधर से देख सकते हो, ओके। तो जैसे कि आपको देखने के लिए मिला निफ्टी आईटी, उसके बाद Nifty private bank, FMCG sector, okay. तो चलिए अभी हम देखते हैं कि पिछले जो जो Stocks दिए थे उन सारे Stocks का एक झलक देख लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट वीक के लिए Best Stocks को देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, पिछले वीक हमने जो जो Stocks दिए थे उनमें से जो पहला स्टॉक था ये था ओएनजीसी, तो इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे। उसके बाद आप देख सकते हो ओएनजीसी जो है अपसेट गया है। अगर हम इसके डेली चार्ट्स पे चले जाएंगे तो आप देख सकते हो इंडेक्स में हम लोगों को जैसे कि फ्राइडे Nifty50 Banknifty में डाउनफॉल देखने के लिए मिला थोड़े बहुत, तो आप Stocks में भी देख सकते हो इसका असर पड़ा है, राइट। क्योंकि इस लेवल्स का जब ब्रेकआउट हुआ तो ओएनजीसी जो है काफ़ी अच्छा कंटिन्यू अपसेट की तरफ जा रहे थे, बट इंडेक्स में डाउनफॉल हुआ तो Stocks में भी आपको डाउनफॉल देखने के लिए मिला, राइट। तो ऐसा नहीं कि ऑल Stocks में डाउनफॉल होता है, बट ज़्यादातर हम लोगों को देखने के लिए मिलता है। सो इसलिए आपको कॉन्शियस होकर ट्रेड करना है, आपको इंडेक्स को भी फॉलो करना है, ओके। तो नेक्स्ट जो हमने Stocks दिए थे ये था केल्टन, इसी ब्रेकआउट कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे। तो ये Stocks में जब रिटेस्ट होगा तभी आपको इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देखना है। नेक्स्ट जो हमने स्टॉक दिए थे ये था वेदांता, तो इसी जगह वेदांता जो है अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो ये Stocks अगर इस लेवल का ब्रेकआउट देता है तभी आपको इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देखना है। उसके बाद नेक्स्ट जो Stocks है ये है वेल्सपन कॉर्पोरेशन, इसी ब्रेकआउट कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे। तो नेक्स्ट कैंडल आप देख सकते हो रिटेस्ट हो रहा है। उसके बाद हमने नेक्स्ट जो स्टॉक दिए थे ये था विप्रो लिमिटेड, इसी कैंडल्स में ये जो आपको ब्रेकआउट कैंडल देखने के लिए मिल रहा है इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए एंड नेक्स्ट कैंडल आप देख सकते हो रिटेस्ट लेवल पे आके क्लोजिंग दिया है। उसके बाद हमने नेक्स्ट जो स्टॉक दिए थे ये था इन्फोसिस लिमिटेड, इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए। उसके बाद इन्फोसिस जो है अपसाइड की तरफ मूवमेंट कर रहा है। एंड लास्ट जो हमने स्टॉक दिए थे ये था टाटा कंसल्टेंसी, तो इसी जगह ये कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे। उसके बाद आप देख सकते हो ये स्टॉक जो है अपसाइड की तरफ मूवमेंट किया है। सो ओवरऑल जो है सही है। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट वीक के लिए Best Stocks को देख लेते हैं। सो, आज का जो पहला Stocks है ये है जस्ट डायल और ये Stocks वीकली टाइम फ्रेम पे है एंड फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 1252.45 रुपीज़ में। तो ये एक रिवर्सल Breakout stocks है। तो ये Stocks ने अपना जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट दिया है और यह ब्रेकआउट कैंडल आप देख सकते हो। एंड ये जो आपको रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिल रहा है ये लेवल है 1079 से लेके 1154 का लेवल्स। चार्ट्स को हम क्लोज लाएंगे तो आप देख सकते हो ये जो Stocks है ये Stocks हाई लगाया है 1890 रुपीज़ का। हाई लगाने के बाद ये Stocks में गिरावट हुआ। तो ये जो लेवल है ये लेवल इसलिए इम्पोर्टेंट लेवल है because ये स्टॉक जब इस लेवल को, ठीक है, ब्रेकडाउन किया, आप देख सकते हो इसी सपोर्ट, इसी जगह सपोर्ट लेने के बाद अपसाइड गया, उसके बाद ये Stocks इस लेवल को ब्रेकडाउन किया एंड ब्रेकडाउन करने के बाद ये Stocks इसी जगह काफ़ी बार रेजिस्टेंस फेस किया। काफ़ी बार रेजिस्टेंस फेस करने के बाद ये Stocks ने अपना जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट दिया और इधर एक चार्ट पैटर्न्स भी फॉर्म हुआ जिसको हम बोलते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न्स। तो ये Stocks ने कप एंड हैंडल पैटर्न्स का ब्रेकआउट दिया और ये स्टॉक 200 SMA के ऊपर भी है। जब ये Stocks इस लेवल को ब्रेकडाउन किया था में। आप नीचे देख सकते हो, अगर हम कर्सर को रखेंगे तो आप देख सकते हो 2015 में ये Stocks ने इस लेवल को ब्रेकडाउन करने के बाद रेजिस्टेंस अटेम्प्ट किया, ठीक। तो 2015 से लेके 2024 में ये Stocks ने इस लेवल का ब्रेकआउट दिया। That means ये Stocks 9 इयर्स के बाद अपना जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट दिया है। अगर हम इसका मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो आप देख सकते हो मंथली कैंडल्स जो है, ठीक है, आपको देखने के लिए मिला है इसी लेवल्स के ऊपर ट्रेड करा है। तो मंथली कैंडल्स भी काफ़ी स्ट्रांगली आपको देखने के लिए मिल रहा है। एंड ये जो chart patterns, cup and handle patterns जो है, ये मंथली कैंडल में काफ़ी अच्छा हम लोगों को क्लियरली दिखने के लिए मिल रहा है, राइट। तो ये Stocks का वीकली एंड मंथली कैंडल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हम लोगों को देखने के लिए मिला। और दोस्तों ये जो मैं आप लोगों के साथ लेवल शेयर करती हूँ, ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है because इस लेवल को आपको ध्यान में रखना। तो चलिए एक बार इस Stocks के वॉल्यूम देख लेते हैं। सो आप देख सकते हो ओवरऑल जो है Stocks का वॉल्यूम भी अच्छा है एंड ब्रेकआउट कैंडल्स की वॉल्यूम भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। ओके, तो ये Stocks में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। और ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला है, ये Stocks अगर इस लेवल्स के नीचे चले आते हैं तो दोस्तों ये Stocks फिर वीक हो जाएगा। इस लेवल के नीचे मतलब इस लेवल्स के नीचे क्लोजिंग देना पड़ेगा, वो भी वीकली कैंडल में, तभी ये Stocks वीक होगा। अदरवाइज Stocks काफ़ी अच्छा लेवल पे है, तो इसमें आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट Stocks देख लेते हैं। तो नेक्स्ट जो Stocks है ये है नाटको फार्मा और ये स्टॉक 1223.35 रुपीज़ में ट्रेड करा है। तो ये एक all time high breakout stocks है। ये Stocks अपना इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, इस लेवल को ब्रेकआउट देने के बाद अपने आप को आप देख सकते हो इसी लेवल के ऊपर होल्ड करा है और ये प्रीवियस रेजिस्टेंस अभी ये सपोर्ट लेवल की तरह काम कर रहा है। तो चलिए अभी हम चार्ट्स को नियरेस्ट में लाते हैं। सो आप देख सकते हो ये स्टॉक जो है अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है और ये ऑल टाइम हाई का लेवल जो आपको देखने के लिए मिला है जो है 1077 से लेके 1147 रुपीज़ का लेवल्स। एंड इसी ऑल टाइम हाई के पास ये Stocks ने एक चार्ट पैटर्न्स भी बनाया, डब्लू पैटर्न्स। तो ये स्टॉक ने इस डब्लू पैटर्न्स के ब्रेकआउट के बाद अपने आप को इस लेवल्स के ऊपर होल्ड करा और ये स्टॉक आप देख सकते हो 200 SMA के ऊपर भी है। तो चलिए Stocks के वॉल्यूम देख लेते हैं। सो आप देख सकते हो Stocks के वॉल्यूम भी अच्छा है एंड ये Stocks आप देख सकते हो प्राइस सेक्शन बना के Stocks अपसेट की तरह मूवमेंट कर रहा है, राइट। Stocks के हम मंथली चार्ट्स भी देखेंगे तो मंथली कैंडल भी आप देख सकते हो, मंथली कैंडल भी अपना जो ऑल टाइम हाई है इसी ऑल टाइम हाई के ऊपर क्लोजिंग दिया है एंड नेक्स्ट मंथली कैंडल्स इसी लेवल्स के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। वैसे मंथली कैंडल्स का अभी तक क्लोजिंग नहीं हुआ है बट मंथली कैंडल्स अपना ऑल टाइम हाई के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। तो ये स्टॉक जो है ये Stocks अभी अपने आप को होल्ड करा है। तो ये Stocks में आप दो कंडीशन में स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। ये स्टॉक जब इस लेवल के फिर से रिटेस्ट करेगा तब आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। अदरवाइज ये स्टॉक जब अपना ये जो होल्डिंग रेंज है इस होल्डिंग रेंज को जब ब्रेकआउट देगा तब आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो।
अगर आप इसी Stocks में रिटेस्ट में ट्रेड लेते हो तो ये Stocks इस लेवल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है, क्योंकि ये Stocks अगर इस लेवल्स के नीचे चले आते हैं तो दोस्तों ये Stocks फिर वीक हो जाएगा। अदरवाइज ये स्टॉक जब अपना जो ये होल्डिंग रेंज है, इस होल्डिंग रेंज के ब्रेकआउट में अगर आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देखते हो तो इस होल्डिंग रेंज के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना। तो इसमें आप one is to three and one is to four के हिसाब से आप देख सकते हो। तो ये Stocks को आप अपने वॉचेस में रख सकते हो, रिटेस्ट या फिर रेंज ब्रेकआउट में आप ये Stocks में स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। सो नेक्स्ट जो Stocks है यह है बैंक ऑफ बड़ौदा और ये Stocks फिलहाल ट्रेड कर रहा है two hundred fifty point sixty rupees में। तो ये Stocks अपना ऑल टाइम हाई जो रेजिस्टेंस है उस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट दिया एंड उसके बाद अपने आप को एक रेंज में काफ़ी टाइम से होल्ड कर रहा है, आप देख सकते हो। चार्ट्स को हम क्लोज लाएंगे तो ये Stocks को आप क्लियरली देख सकते हो कि ये Stocks ने अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट के बाद अपसाइड गया एंड अभी फिर से ये Stocks ऑलमोस्ट रिटेस्ट के आसपास आ रहा है। और ये Stocks का जो ऑल टाइम हाई का लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है यह है 216 से लेकर 233 रुपीज़ का लेवल्स। तो ये Stocks ने ऑलमोस्ट इसी लेवल पे अटेम्प्ट करने के बाद ये Stocks काफ़ी बार इसी जगह अपना हाई को अटेम्प्ट किया एंड फाइनली ये Stocks ने ब्रेकआउट दिया, राइट। ब्रेकआउट के बाद ये Stocks फिर से अपने आप को एक रेंज में होल्ड करा। अगर हम इस Stocks के मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो मंथली में भी आप देख सकते हो कि ये Stocks मंथली चार्ट्स पे भी अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट के बाद फिर से मंथली कैंडल में भी ऑलमोस्ट आपको रिटेस्ट लेवल के आसपास आते हुए दिखने के लिए मिल रहा है, राइट। तो ये Stocks में तभी आपको स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना है अगर ये Stocks फिर आपको इस लेवल्स के आसपास मिलते हैं, जैसे कि अभी तो इसी के पास है, लेकिन ये Stocks अगर इस लेवल पे रिटेस्ट करेगा तो आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। अदरवाइज ये Stocks अगर इधर से फिर से अपसाइड की तरफ जाते हैं एंड इस रेंज को ब्रेकआउट देता है तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। तो इसमें दो कंडीशन में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। और ये Stocks जब इस लेवल्स के और ये Stocks अगर इस लेवल्स के नीचे चले आते हैं, नीचे चले आके क्लोजिंग देता है तो दोस्तों फिर ये Stocks वीक हो जाएगा। और ये Stocks आप देख सकते हो 200 SMA के ऊपर भी है एंड वॉल्यूम भी ओवरऑल जो है Stocks का सही है। तो ये Stocks को भी आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो। जब भी रिटेस्ट होगा या फिर रेंज ब्रेकआउट होगा तब आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो।
सो फ्रेंड्स, I hope कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गया है। और लास्ट में मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ, इस वीडियो में मैं जो भी Stocks आप लोगों के साथ एनालिसिस करती हूँ इसमें मेरे खुद के एनालिसिस और मेरे खुद के ओपिनियंस होता है। तो जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो उसके पहले आप जरूर एनालिसिस कीजिएगा, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। सो I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्प हो रहा है। अगर वीडियो हेल्प हो रहा है तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कोई भी कन्फ्यूजन है वीडियो रिलेटेड तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलते हैं हम नेक्स्ट ऐसे ही कोई लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.